हेलो प्यारे बच्चों कैसे आप सब तो बच्चों आज हम बात करेंगे most important questions के बारे में जो कि electrostatic board exam में किस तरह से फूच सकता है electrostatic questions उस पर बात करने बाले हैं बच्चों आप लोग बहुत कुछ पढ़ चुके होंगे हैं आप लोग इस chapter में बहुत कुछ पढ़ चुके ह सिर्फ 16 marks की कितनी 16 marks की questions put up हो रहे है electrostatic से मतलब आपको electrostatic ठीक है electrostatic को बहुत ज़्यादा पढ़ना है और इससे सिर्फ 17 16 marks की question put up हो रहे हैं तो बच्चों मैं बात करूँगा वो 16 marks कैसे आप cover करोगे मैं आपको यहाँ में पढ़ाने नहीं आया हूँ जी कोई topic पढ़ा होंगा नहीं मैं सिर्फ बताने आया हूँ कैसे आप cover करोगे बहुत important है बच्चों वीडियो को skip मत करना आंग तक जरूर देखना इसको ठीक है तो कैसे आप 16 marks cover करेंगे इस electrostatic से वह topic कौन-कौन से है वह important question कौन-कौन से है जिसको आप पढ़ लेंगे तो जो है आप cover कर ल करेंगे लेकिन जो यह topic बच्चों है उन सब पर ज्यादा ही कुछ focus करना है आपको और साथी साथ इन पर जो questions मैं दिखाऊंगा numericals जो पूछे जा सकते हैं उन पर आपको बहुत ही strictly focus करना है क्योंकि वह question बार-बार repeat हुए है previous year questions में मतलब हम उठाये questions को लेकर कि वह अभी इन तक जो है बार-बार repeat करता हुआ questions है है ना तो जैसे electrostatic में दो पार्ट होती है एक है electric electric charges charges and field का एक chapter आपका यह है और दूसरा पार्ट है electric potential electric potential and capacitance ठीक है यह दो चैप्टर मिला करके एक पार्ट बना है एक चैप्टर है NCRT की साबसे और एक चैप्टर आपका यह है इन दोनों को मिला के हम लोग कहते हैं electrostatic electrostatic का मतलब आप लोग जानते होंगे charge at rest charge at rest सब charge at rest की कहानी है उसी को study करते है उसी को हम लोग electrostatic कहते हैं ठीक है तब आप लोग पढ़ चुकी हो बट हमें जानना है कि वो कौन कोन से questions है जिने पढ़ लेने से हमारे 16 marks board exam में कबर हो जाएंगे very important बच्चों है इतना मज़ा जाएगा पढ़ लोगे आप लोग तो कहोगे हां कि सर्व हमने जो हमको idea अपने दिया वह बहुत ही लाजवाब idea था ठीक है तो जैसे इस chapter की तर में बात करो तो इस chapter में आपको पढ़ना है सबसे important है कूलम्स का लोग किस का लोग कूलम्स का लोग इसे अब theory पढ़ेंगे साथ में इसकी जो भी values है जो भी फार्मूला है सब याद रखेंगे और इस पे based numerical solve करेंगे confirm है numericals अगर numericals कर लेंगे theory पढ़ लेंगे तो definitely इससे question में आपको देखने को जरूर मिलेगा दूसरा है आपका electric field इलेक्ट्रिक फिल्ड जो आप निकालेंगे बेटा इलेक्रिक फिल्ड वो due to due to single point charge अकेला charge है या आप calculate करेंगे due to dipole dipole का मतलब जिसमें दो चार्ज हो है ना दो चार्ज का एक system हो उसमें axial line और equatorial line very important है electric field calculate करने के लिए due to single point charge कारण अगर ये आप पढ़ लेंगे दो heading इसके ये और तीसरी heading आपकी है electric field lines कौन है field lines इसकी properties के बारे पढ़ लेंगे इसके लेकर जो questions वो कर लेंगे तो भी आपके और नमबर अच्छे पक्के हो जाएंगे और चौथा है टॉर्क कौन सा है टॉर्क on dipole इसका derivation प्लस इस पर बेज numerical आप solve करेंगे डाइकोल मोमेंट क्या होता है इतनी चीज़ अगर आप पढ़ लेते हैं साथ में gauss theorem को पढ़ना न भूले किसको न भूले gauss theorem और इसकी application application बच्छों तीन होते हैं है एक स्ट्रेट वायर करण application में स्ट्रेट वायर है यह पढ़ लीजे स्ट्रेट वायर प्लेन शीट पढ़ लीजे बच्छों प्लेन शीट वाला जो इस तरह से है पॉस्टिव चार्ट रगता है है और एक स्फियर का उसका जरूद नहीं है यह दो पढ़ ल इन सब्स पर जरूर सॉल्व करिए साइड बुक से एंसियाटी मत चुई टश मत करिए साइड बुक यूज करिए चुकि एंसियाटी पैटर्न है सीवसी में है लेकिन हमें स्ट्रेट अरोडा या कोई अधर साइड बुक जो प्रदीप और जो भी आपके नाम दिमाग पीच लेंगे इतने से आठ नंबर अब बात करते हैं बच्चों पोड़ाइंचल के बारे में एक इसको इरेज करते हैं थान रखना बच्चों निमेर्कस भी रहेगा अब बात करते हैं पोड़ेंचल की ठीक है इसको मैं करता हूँ इरेज करता हूं इसको यह आपका हो गया प्यारे बच्छों नंहें मुन्हें है ना हाँ ठीक है यह हो गया आपका अब पोटेंशियल की बात करते हैं तो पोटेंशियल वाले में सबसे चैज रखेंगे और दूसरा पोटेंशियल ड्यूटू डाइपूल और इसमें कौन सब्सक्राइब मालूम है जनेरल पॉइंट यह वाला अंगल फीटा डिस्टेंसार प्वाइंटी माइमस क्यू प्लस क्यू यह वाला पोटेंशियल आप लेंव करेंगे मतलब प्रूफ करे इसका probing बढ़ियाँ से करना, इसकी भी probing आपको आने चाहिए, ठीक है, और ये probing सम जनरल पॉइंट पे है, और इसी से axial line और equatorial line कल्कुलेट कर लोगे, ठीक है, और आपको इसमें कल्कुलेट करना है, potential energy कितनी होती है, potential energy, है ना, minus P e cos theta का derivation आप याद रखेंगे वच्छो, और साथी साथ 1P potential surface तयार रखेंगे, sketch करना, और इसकी properties, 1P potential surface, ठीक है, ये इतनी चीज़ अगर आप याद रखोगे, ठीक है, potential energy, 3 charges के system का, 2 charges का system का, 4 charges के system का, potential energy कैसे calculate करेंगे, है ना, 2 से अधिक, 2 से जादा charges का system है, तो उस पर numericals आपको solve करने है, पहले focus करना, numerical, potential energy पर numerical बहुत ही important है, charges का system का, बात करते है, capacitance का, तो capacitance में आप लोग क्या focus करेंगे, ये वाले question, जैसे कि ये, है ना, ये capacitance लगे हुए है, हमने ऐसे wire connection problem, इस type वाले question, इस type वाले question आप solve कर लेंगे, इसे मालों कि C, C, C capacitance है, तो इसका equivalent कितना होगा, A और B के बीच, है ना, कभी-कभी इस तरह से भी दे देगा, है ना, यहाँ capacitor लगा हुआ, यहाँ भी लगा हुआ, यहाँ पे लगा हुआ है, एक capacitor ऐसे लगा दिया, यहाँ पे, एक capacitor ऐसे तो आप इस condition में कैसे calculate करेंगे, तो इस type वाले, और इस type वाले question, तो याद रहा है, यह तीनों किसमे है, parallel में है, और यह सब जो दिखाई बढ़ा है, यह wheat stone bridge पर solve होगा, application है उसका, ठीक है, और simple circuit रहेगा, तो आप लोग solve ही कर लोगे, है ना, हलोआ है, खाजा होगे, ले questions की, इस पर numerical solve होते हैं, ध्यान रखना, इस पर भी numerical साता है, energy stored पे, इसका proving भी आएगा, है ना, proving कूछ सकता है, तो ऐसे वगयर वगयर questions, आप solve कर लेंगे, तो 15 से लेकर 16 marks तक आप इस chapter से cover कर लेंगे, और बाकी आप तो पढ़े ही हो, समझदार ही हो, छोटे-छोटे conceptual question तो आप लोगे ही पढ़ोगे, तो अगर इन बातों को follow कर लोगे ना बेटा, मस तंबल लाओगे, यही है important question इस वीडियो में, मजा आया, पढ़िये, thank you, all the best, thank you